नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel के ऊपर। आज हम लोग आपके लिए एक नया वीडियो लेके आ रहे हैं। इस वीडियो के अंदर हम लोग ये दिखाएँगे दोस्तों कि किसे आप एक सिंपल क्रिस्टल क्लियर ग्लास, कांच का जो ग्लास होता है दोस्तों, उसके ऊपर आप सिल्वर का फिनिश दे सकते हो, एकदम ब्राइट सिल्वर Chrome Finish दे सकते हो। और Chrome Finish देने के बाद में अगर आपको चाहिए कि गोल्ड और रोज गोल्ड का फिनिश देना है तो आप वो भी इजीली दे सकते हो। जी हाँ दोस्तों, वीडियो के साथ एकदम लास्ट तक बने रहना, क्योंकि ये जो वीडियो है बहुत ही स्पेशल वीडियो बनाया है, क्योंकि इंडिया में इस बिजनेस का और ये सब चीज़ों का डिमांड बहुत तेज़ी से बढ़ता जा रहा है। जी हाँ दोस्तों, वीडियो के साथ बने रहिए। अभी हम लोग वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हो कि ये हमारा hydrochrome का सेटअप है। ये हमारी कंपनी है स्मार्ट टेक सॉल्यूशन। हम लोग ये मशीन बनाते हैं और ये मशीन से आप फाइबर, स्टेचू, रेजिन, प्लास्टिक, कोई भी चीज़, कैसी भी टाइप की चीज़ हो, उसके ऊपर अगर आपको सिल्वर का, गोल्ड का, रोज़ गोल्ड का फिनिश देना है तो आप इजीली दे सकते हो दोस्तों। तो हम लोग यही पूरा प्रोसेस आपको दिखाएँगे कि कैसे आपको पूरा हमारी ये मशीन से काम करना है। ये जो हमारी hydrochrome की मशीन है दोस्तों, हम लोग ने बहुत ही सिंपल और इजी बना दिया है पूरा प्रोसेस। बहुत रिसर्च करने के बाद हम लोग ने डिज़ाइन किया है इस मशीन को। और अभी हम लोग एक प्रॉपर वीडियो को स्टार्ट करेंगे। जैसे कि आपने देखा हमारे हाथ में एक कांच का ग्लास है, इसके ऊपर हम लोग पहले साबुन के पानी से अच्छी तरीके से इसको क्लीन करेंगे कि जो भी अगर फिंगरप्रिंट है, धूल मिट्टी है, वो अच्छी तरीके से पूरा क्लीन हो जाए। और क्लीन होने के बाद में दोस्तों हम लोग हर स्टेप के बाद, मेन स्टेप के बाद में इसको पानी से वॉश करेंगे। जी हाँ दोस्तों, ये जो पूरा प्रोसेस होता है hydrochrome, ये पानी और प्रेशर का काम होता है और इसके बीच-बीच में कुछ-कुछ मेन प्रोसेस होते हैं, वो आपको हमेशा फॉलो करना है। जैसा हम लोग ने आपको वीडियो में दिखाया दोस्तों, सेम टू सेम प्रोसेस आपको फॉलो करना है। आप ये मशीन से कंटिन्यू पूरा दिन भर का काम कर सकते हो, एक अच्छा खासा प्रोडक्शन आउटपुट निकाल सकते हो। जैसे कि आपने देखा कि हम लोग ने पहले उसको अच्छी तरीके से साबुन के पानी से वॉश किया है, उसके बाद हम लोग इस पर पानी से वॉश कर रहे हैं। और पानी से वॉश करने के बाद दोस्तों ये हमारा मेन केमिकल होता है एक्टिवेटर। एक्टिवेटर हम लोग इसके ऊपर स्प्रे करेंगे और स्प्रे करने के बाद में इसके ऊपर फिर से पानी से वॉश करेंगे और फिर अपना सिल्वर का क्रोम स्प्रे करेंगे इसके ऊपर। तो आप लोगों ने देखा कि कैसे हम लोग ने साबुन के पानी से वॉश किया, फिर एक्टिवेटर स्प्रे किया। एक्टिवेटर स्प्रे करने के बाद दोस्तों एक आधा मिनट आपको पीस पे एक्टिवेटर रहने देना है, उसके बाद ही आपको क्लीनिंग करना है। अभी हम लोग ने एक्टिवेटर कर लिया। अभी हमारा ये दोस्तों फाइनल स्टेप है सिल्वर क्रोम का। आप देख सकते हो कि कैसे पीस, कांच का पीस सिल्वर में बदलता जा रहा है। एकदम ब्राइट क्रोम का फिनिश इस पीस के ऊपर आ चुका है दोस्तों। और क्रोम होने के बाद में फिर से आपको अच्छी तरीके से क्लीनिंग करना है पानी से, और क्लीनिंग होने के बाद में इसको ड्राई करके आप जो फिनिश देखोगे दोस्तों, ये एकदम अल्टीमेट फिनिश होगा।
जैसे जैसा हम लोग ने प्रोसेस दिखाया दोस्तों सेम टू सेम प्रोसेस आपको फॉलो करना है, क्योंकि प्रोसेस बहुत ही सिंपल हम लोग ने बना दिया है। मशीन ऑपरेट करने में भी बहुत ही सिंपल और इजी है तो इसमें कहीं पे भी कोई कॉम्प्लिकेशंस नहीं रखा है कि जो भी अगर हमारा कस्टमर हमसे मशीन लेता है, ये सेटअप लगाता है तो वो ऑल ओवर इंडिया में एक बड़े लेवल पे काम कर सकता है। आप देख सकते हो दोस्तों कि पहले पीस एकदम सिंपल क्लियर था कांच का, अब इसके ऊपर ब्राइट सिल्वर Chrome Finish आ चुका है दोस्तों, और यही फिनिश का मार्केट के अंदर सबसे ज़्यादा डिमांड है और ये फिनिश दोस्तों इस पीस के ऊपर लंबे टाइम के लिए बना रहेगा। तो ये देखिए दोस्तों, ये हमारा फाइनल फिनिश है दोस्तों, एकदम ड्राई करने के बाद पीस में ब्राइटनेस देखिए दोस्तों, इतना ब्राइट और सिल्वर फिनिश लग रहा है पीस के ऊपर, ये कहीं से नहीं लग रहा है कि ये कांच का पीस है। तो ये चीज हमने बनाई है दोस्तों और इसका इंडिया में एक बड़े लेवल पे डिमांड है दोस्तों। ये पूरा फिनिश करने में एक बेसिक कॉस्ट जाता है और अगर आप इसको सेल करते हो तो आप इसको इजीली एक बड़े अमाउंट पे सेल कर सकते हो दोस्तों। तो ये पीस पहले एकदम सिंपल क्रिस्टल क्लियर कांच का ग्लास था और ये ग्लास के ऊपर आपने देखा कि कैसे हम लोग ने कुछ प्रोसेस किया और एकदम ब्राइट सिल्वर फिनिश में इसको बदल दिया। आप लोगों ने पूरा प्रोसेस देखा दोस्तों, स्टार्ट टू एंड कितना सिंपल और इजी प्रोसेस बना दिया है। सिर्फ सोप वॉश किया, एक्टिवेटर किया, सिल्वर क्रोम किया और क्रोम होने के बाद दोस्तों ये अल्टीमेट फिनिश आपके पास है स्क्रीन पर कि आप देख सकते हो कितना ब्राइट सिल्वर क्रोम लग रहा है। और यही फिनिश को लाने में रिसर्च करते करते हम लोगों को सालों साल लग गए दोस्तों। तो ये हमारी कंपनी का डिटेल है दोस्तों, आप हमसे जुड़िए, हमारी कंपनी में कांटेक्ट कीजिए, डेमोन्स्ट्रेशन देखिए, इस बिजनेस को स्टार्ट कीजिए, एक छोटा मशीन का सेटअप लगाकर बड़े लेवल पे काम कीजिए। Thank you दोस्तों।